आप जिस बैंक आफ इंडिया ने आम आदमी को बड़ी रहा देते हुए गोल्ड वैलूरी पर कर्द की वैलू को बढ़ा दिया है अब 90 फेज़ी तक कर्ज मिल सके का अभी तक सोनी की कुल वैलू का पच्छा तर फेज़ी ही लोन मिलता था आप जिस बैंक या नॉन बैंकिंग फाइनिस कंपनी में गोल्ड लोन का आविदन करते हैं वह पहले आपके सोनी की गुर्वत्ता की जार्ज करता है सोनी की गुर्वत्ता के हिसाब से ही आपको लोन की राशी दी जाती है और राशी तैय होती है आम तोर पर बैंक सोनी के मुले के 55 फिज़ी तक लोन देते हैं एक्सपर्स का कहना है कि करोना के इस संक्ट में यह फैसा बेहत फायदे मंद होगा क्योंकि आम आदमी और छोटे कारोबारी अपने सोनी पर जाता कज ले सकेंगे लोन गोल्ड लोन देने वाले संसान अन्बी एफसी या बैंक में जाए अपना किवाईसी डॉकुमेंट दे और वैल्यूशन के लिए गोल्ड की जवैलरी दे वैल्यूशन के बाद कंपनी आपको अदिक्तम लोन अमाउंट और वरतमान स्कीन के बारे में बताएगी फिर आपके दी हुई जवैलरी के मुले का 75 फिस्दी तक का लोन मिल सकता है अगर आपको लोन अमाउंट कैश में चाहिए तो आप कैश में ले सकते हैं या फिर अपने बैंक खाते में भी ले सकते हैं पैसा कलेट करने की रसित आश्रक ले ब्याज का नियमित रोप से पेमेंट करना चाहिए मैचौरिटी के समय बकाय राश्री का भुकतां करे और अपनी जवैलरी को वापस ले गोल्ड लोन लेने वाले व्यक्ति को उसके पास रखे सोने के सुदता को परकने के बाद ही लो जिसillonे के वानत के तौर पर सोने के गहने गिर वी रखने पर मिल सकता है अब सवाल यह उड़ता है कि कैया आपका सोना उधार देने वालों के Пास सुरक जिथ है या नहीं बिना लासन्स वाले बैंक्या अन्वीएफसी से आप अपने सोने के गहनों को खोगँाने या बदल जाने के जोखी में डा सकते हैं इसलिए यह सला दी जाती है कि विश्वसनी उधार लेने वाले से गोल लोन ले क्योंकि यह ओल्ट में सुरक्षित रहता है आपको अपने सोनी की सुरक्षा के फिक्र करने की जरूरत नहीं है इसलिए अपनी किमती चीजों की सुरक्षा की गा करना होका अगर आपके पास पैंकार नहीं है तो आप फॉर्म साठ जमा कर सकते हैं कोई भी जो 18 साल और उससे जादा उम्र का हो वह अपना सोना गिर्वी रखकर गोलोन लेनी के लिए आवेदन कर सकता है अगर आपको हमारी न्यूज अच्छी लगे तो वीडियो को लाइ यंच्छी ले है